आप सभी का स्वागत है और आज के इस करंट अफेयर्स एपिसोड में मैं चर्चा कर रहा हूँ मुख्य चुनाव आयुक्त, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की। और चर्चा क्यों हो रही है? क्योंकि भारत के राष्ट्रपति ने राजीव कुमार को मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया है। राजीव कुमार भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त होंगे। उन्होंने सुशील चंद्रा की जगह ली है। सुशील चंद्रा रिटायर हो गए हैं और इनके जगह पर राजीव कुमार नए मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं। और ये संदर्भ विद्यार्थियों को, सभी लोगों को एक मौका देता है जानने के लिए कि आखिर चुनाव आयोग क्या है। भारत चुनाव आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में। भारत निर्वाचन आयोग या भारत चुनाव आयोग एक ही बात है, शॉर्ट में चुनाव आयोग के नाम से जाना जाता है। एक स्वायत्त संवैधानिक निकाय, ऑटोनोमस कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, जिसका काम है संघ और राज्य चुनाव प्रक्रियाओं का संचालन करना। चुनाव आयोग की स्थापना कब हुई? 25 जनवरी 1950, 25 जनवरी 1950। और इसलिए 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस, नेशनल वोटर्स डे के रूप में मनाया जाता है। और आयोग का जो सचिवालय है, सेक्रेटेरिएट है चुनाव आयोग का, वो कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। चुनाव आयोग का काम क्या है ये भी जानिए। तो भारत निर्वाचन आयोग या भारत चुनाव आयोग, इसका काम है लोकसभा का चुनाव करवाना, राज्यसभा का चुनाव, राज्य विधानसभाओं और जिस केंद्र शासित प्रदेश में विधानसभा है वहां का भी चुनाव, राष्ट्रपति का चुनाव और उपराष्ट्रपति का चुनाव, कुल मिलाकर छह प्रकार का चुनाव करता है, करवाता है भारत निर्वाचन आयोग। एक लोकसभा, दूसरा राज्यसभा, तीसरा विधानसभा, चाहे वो राज्य की हो चाहे केंद्र शासित प्रदेश की, चौथा राष्ट्रपति और पांचवा उपराष्ट्रपति। मात्र ये छह चुनाव जो है, या पांच चुनाव निर्वाचन आयोग करवाता है। अब आपके मन में ये प्रश्न आ रहा होगा कि जो पंचायतों का चुनाव होता है, जिला परिषद, ब्लॉक स्तर पर, ग्राम पंचायत स्तर पर, उसका चुनाव कौन करवाएगा? जो नगर पालिका के चुनाव हैं उसका चुनाव कौन करवाएगा? तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, बहुत क्लियर बात है।
पंचायत और नगर पालिका के चुनाव के लिए अलग से चुनाव बॉडी है, जिसका नाम है राज्य चुनाव आयोग, स्टेट इलेक्शन कमीशन। हर राज्य में है स्टेट इलेक्शन कमीशन और इसका काम मात्र केवल पंचायत का और नगर पालिका का चुनाव करवाना है। यानी जो राज्य चुनाव आयोग है उसका भारत निर्वाचन आयोग से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन दोनों संवैधानिक बॉडी है, जहां भारत निर्वाचन आयोग का प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 324 में है, 324, वहीं राज्य चुनाव आयोग का जो आर्टिकल है वो 243 के है। अगर आप बात करें संवैधानिक प्रावधान का, तो संविधान का भाग 15 अनुच्छेद 324 से 329 यह चुनाव से संबंधित है और एक आयोग की स्थापना करता है जिसका नाम है भारत निर्वाचन आयोग। 324 क्या कहता है? चुनाव का अधीक्षण, चुनाव का निर्देशन और चुनाव का नियंत्रण किसमें होगा? चुनाव आयोग में। कौन सा चुनाव? मैंने बताया, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद और साथ में जो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का भी चुनाव यही होता है। मैं आपको स्पष्ट कर दूं, विधान परिषद का भी चुनाव निर्वाचन आयोग के द्वारा ही होता है, भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा ही। ठीक है। अनुच्छेद 325 क्या कहता है कि धर्म, जाति, लिंग के आधार पर किसी भी व्यक्ति विशेष को मतदाता सूची में शामिल न करने और इसके आधार पर मतदान के लिए अयोग्य नहीं ठहराया जा सकता है। धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर या लिंग के आधार पर किसी व्यक्ति को वोटर लिस्ट में शामिल करने से मना नहीं किया जा सकता है। यह एक संवैधानिक अधिकार है 325 में। ठीक है। 326 कहता है कि लोकसभा और प्रत्येक राज्य की विधानसभा के लिए निर्वाचन वयस्क मताधिकार के होगा। अब वयस्क मताधिकार को कहते हैं एडल्ट फ्रेंचाइज, यानी जिसका भी 18 साल उम्र हो जाएगा, चाहे वो मेल हो या फीमेल, वो वोटर के रूप में रजिस्टर्ड हो सकेगा और वोट दे सकेगा। अनुच्छेद 327 कहता है विधायिका द्वारा चुनाव के संबंध में कानून बनाने की शक्ति होगी, यानी कि चुनाव के लिए कानून कौन बनाएगा? तो विधायिका। विधायिका में यहाँ पार्लियामेंट का लॉ है, ये जान लीजिएगा। जो चुनाव है वो एक तरह से यूनियन लिस्ट में आता है, इसलिए इस पर पार्लियामेंट का ही लॉ बनता है और 327 पावर दे रहा है संसद को कानून बनाने का। राज्य की विधायिका कानून नहीं बना सकती। हाँ, राज्य की विधायिका राज्य निर्वाचन जो और राज्य निर्वाचन जो है, जो पंचायत का चुनाव करती है, उसके विषय में कानून बना सकती है। तीन सौ उनतीस कहता है चुनावी मामलों में अदालत द्वारा हस्तक्षेप पर रोक, यानी चुनावी मामलों में अदालत हस्तक्षेप नहीं करेगा।
अगर आप संरचना की बात करें, आपको लगता होगा आयोग है तो एक आदमी होगा कि दो आदमी होगा, तो भारत निर्वाचन आयोग मूलतः पहले एक चुनाव आयुक्त का प्रावधान था, वन मैन, जिसका नाम था मुख्य चुनाव आयुक्त। लेकिन राष्ट्रपति का एक नोटिफिकेशन होता है 16 अक्टूबर 1989 को, और इसे तीन सदस्यीय बना दिया गया, थ्री मेंबर। निर्वाचन आयोग में मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्त यदि कोई हो जो राष्ट्रपति समय समय पर तय करता है, ये मिलकर बनेगा। अब एक होगा कि दो होगा कि तीन होगा, ये तय करने का अधिकार राष्ट्रपति को है। और राष्ट्रपति अपने मन से तो कुछ करता नहीं है, राष्ट्रपति जो भी करेगा उसके लिए मंत्री परिषद, जिसके अगुआ प्रधानमंत्री होते हैं, उनके सिफारिश पर होता है, राइट। सो ये राष्ट्रपति ने तय किया अक्टूबर 1989 में कि त्रिसदस्यीय होगा। और वर्तमान में अभी जो आज के डेट में भारत निर्वाचन आयोग है, ये एक बहुसदस्यीय निकाय है, मल्टी मेंबर बॉडी है, जिसमें एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो अन्य चुनाव आयुक्त शामिल हैं। राज्य स्तर पर निर्वाचन आयोग की सहायता, जैसे हर राज्य में चुनाव होगा तो वहां पर मुख्य निर्वाचन आयोग का, जो भारत निर्वाचन आयोग का हेल्प कौन करेगा, उसके लिए हर राज्य में मुख्य चुनाव अधिकारी, चीफ इलेक्शन ऑफिसर की नियुक्ति की जाती है और आईएएस रैंक का ये अधिकारी होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, हर राज्य का जो डीएम होगा वो मुख्य चुनाव अधिकारी होता है। चुनाव आयोग की नियुक्ति और कार्यकाल, तो मैंने बताया चाहे वो मुख्य चुनाव आयुक्त हो या अन्य चुनाव आयुक्त हो, नियुक्ति राष्ट्रपति करता है केंद्रीय मंत्री परिषद के सिफारिश पर। चुनाव आयुक्त और मुख्य चुनाव आयुक्त दोनों का जो कार्यकाल होगा छह साल या पैंसठ वर्ष की उम्र, जो भी पहले हो। और इनका जो लेवल क्या होता है, तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समकक्ष इनका दर्जा होता है और समान वेतन और भत्ते इनको प्राप्त होते हैं। कैसे हटा सकते हैं? रिजाइन तो कभी भी कर सकते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त, निर्वाचन आयुक्त समय के पहले, और उन्हें कार्यकाल की समाप्ति से पहले हटाया भी जा सकता है। लेकिन इसकी प्रक्रिया कैसी है, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त को केवल और केवल संसद के रिजोल्यूशन से ही हटाया जा सकता है, जो कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों में आएगा। मुख्य चुनाव आयुक्त को संसद द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की जो प्रक्रिया है, ठीक उसी प्रक्रिया का अनुसरण करके चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटाया जा सकता है। अब आपका प्रश्न होगा कि अन्य जो चुनाव आयुक्त हैं दो, क्या उनको भी संसद हटाएगी? मैं स्पष्ट करना चाहता हूं यहां पर कि नहीं, उनके लिए सिंपल है, मुख्य चुनाव आयुक्त सिफारिश करेगा और राष्ट्रपति हटाएगा। ध्यान दीजिए मैं क्या बोल रहा हूं, मुख्य चुनाव आयुक्त को तो संसद हटाएगा उसी तरीका से जिस तरीका से सुप्रीम कोर्ट का जज हटता है, लेकिन जो दो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं उनको कौन हटाएगा? राष्ट्रपति। लेकिन संसद में यह मामला नहीं जाता है, मुख्य चुनाव आयोग के सिफारिश पर, मुख्य चुनाव आयुक्त के सिफारिश पर राष्ट्रपति हटाता है, यानी उनकी पोजीशन काफी वीक है हटाने के मामले में। लिमिटेशन क्या है? संविधान ने निर्वाचन आयोग के सदस्यों की कोई योग्यता तय नहीं की है। क्या उसका लीगल क्वालिफिकेशन होना चाहिए, क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होना चाहिए, क्या एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिफिकेशन होना चाहिए, या उनको जुडिशियरी लीगल नॉलेज हो, कोई योग्यता तय नहीं की है। यानी कोई भी बंदा निर्वाचन आयुक्त या मुख्य निर्वाचन आयुक्त बन सकता है, क्योंकि संविधान ने क्वालिफिकेशन तय ही नहीं किया है। दूसरी बात, चुनाव आयोग के सदस्यों का कार्यकाल निर्दिष्ट नहीं किया गया है। वैसे आपको मैं बताऊं, मुख्य चुनाव आयुक्त छह साल या पैंसठ साल है, लेकिन जो चुनाव, जो सदस्य हैं, चुनाव आयुक्त है, उनका कार्यकाल तय नहीं है। संविधान ने सेवानिवृत्त चुनाव आयुक्तों को सरकार द्वारा किसी और नियुक्ति से वंचित नहीं किया है, यानी कि रिटायर्ड होने पर उनको कहीं ना कहीं पोस्टिंग मिल जाएगा। ये बहुत खराब मामला है, क्योंकि सीएजी जो है, महालेखा परीक्षक और नियंत्रक, कहीं काम नहीं कर सकता है। ऐसे अनेक चीजें हैं जहां पर रिटायर होने के बाद वो कहीं नहीं काम करेगा, अदरवाइज उसको पक्षपात लेने का है, रिटायरमेंट के बाद उसको प्रभावित किया जा सकता है। ये एक बहुत बड़ा लिमिटेशन है, क्योंकि चुनाव आयुक्त रिटायर होने के बाद कोई भी पद ले सकता है, संवैधानिक मना नहीं किया गया है। अगर शक्तियों की बात करें इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का, तो सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स क्या हैं? तो संसद के परिसीमन आयोग अधिनियम के आधार पर एक परिसीमन आयोग होता है जिसे डीलिमिटेशन कमीशन बोलते हैं। यही आयोग तय करता है कि किसी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र या विधानसभा क्षेत्र का बाउंड्री क्या होगा। अब ये लिमिटे-, डिलिमिटेशन कमीशन परिसीमन आयोग कैसे बनेगा? तो संसद के एक्ट से बनता है। पूरे देश में निर्वाचन क्षेत्र की सीमाओं का निर्धारण करना, यानी चुनाव आयोग के देखरेख में परिसीमन आयोग काम करता है और परिसीमन आयोग बनता है संसद के अधिनियम से। दूसरा, समय-समय पर वोटर लिस्ट तैयार करने का काम चुनाव आयोग का है और सभी पात्र मतदाताओं, वोटर्स का रजिस्ट्रेशन करना इसका प्रशासनिक काम में आता है।
तीसरा जो काम है, राजनीतिक दलों को मान्यता देना। जितने भी पॉलिटिकल पार्टी हैं, नेशनल पार्टी हुआ, रीजनल पार्टी हुआ, इन लोगों को, इन चुनाव राजनीतिक दलों को मान्यता देता है चुनाव आयोग और उनको सिंबल भी देता है, इलेक्शन सिंबल, जिस सिंबल पर वो चुनाव फाइट करते हैं उनके कैंडिडेट। यह राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों के लिए जब जब चुनाव होता है तो आदर्श आचार संहिता यानी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जारी करता है। ये कर सकते हैं, ये काम नहीं कर सकते हैं, धन का दुरुपयोग न किया जाए, तमाम वहां पर कोड ऑफ कंडक्ट जारी करता है। और ये काम किसका है? चुनाव आयोग का। जब जब चुनाव होगा, चुनाव के घोषणा से लेकर जब तक उसका एक तरह से अंतिम वोट, अंतिम वोटिंग नहीं हो जाती, तब तक ये आदर्श आचार संहिता जारी रहता है। अब चुनाव आयोग का जो सलाहकारी क्षेत्राधिकार है, जिसे कहते हैं एडवाइजरी जुरिडिक्शन, यानी एडवाइस देता होगा, और अर्धन्यायिक यानी क्वेसी जुडिशियल फंक्शन क्या है, तो संविधान के तहत संसद और राज्य विधानमंडल के मौजूदा सदस्य, मतलब एमपी हो पार्लियामेंट का, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो या एमएलए हो, जो अभी सदस्य है, उसको निर्वाचन के बाद अयोग्य ठहराए जाने के मामले में आयोग के पास सलाहकारी क्षेत्राधिकार है। फॉर एग्जाम्पल, कोई सदस्य लाभ के पद पर बैठा है और इस कारण वो डिस्क्वालीफाई हो गया है, ये कैसे तय होगा? राष्ट्रपति तो तय करेगा एमपी के मामले में, राज्य के मामले में राज्यपाल करेगा, लेकिन एडवाइस देने वाला कौन है? ये एडवाइस देने वाला जो बॉडी होगा वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया होगा। सलाह देता है और वो सलाह बाध्यकारी होता है, ध्यान देने की बात है। आयोग की सलाह राष्ट्रपति के लिए बाइंडिंग है, किंतु ऐसे मामले पर राज्यपाल अपनी राय दे सकता है। इसके अलावा चुनाव में भ्रष्ट आचरण के दोषी पाए जाने वाले व्यक्तियों के मामले में जो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों के सामने आते हैं, इस सवाल पर आयोग की राय के लिए भेजा जाता है कि क्या ऐसे व्यक्तियों को अयोग्य घोषित किया जाएगा और यदि हाँ तो किस अवधि के लिए। ये सलाहकारी है, क्वेसी जुडिशियल पावर है। आयोग के पास किसी उम्मीदवार को अयोग्य घोषित करने की शक्ति है, मतलब जो कैंडिडेट चुनाव लड़ रहा है, जो कैंडिडेट है, जो समय के भीतर और कानून द्वारा निर्धारित तरीके से अपने चुनावी खर्चों का लेखा जोखा करने में विफल रहा, चुनाव जीत भी गया हो, लेकिन अगर वो हिसाब किताब नहीं दिया कि कितना खर्च हुआ, तो उसको डिस्क्वालीफाई कर सकता है। जीतने वाले उम्मीदवार को भी ये power election commission of India के पास है। और अगर आप देखें इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का तो डिवीजन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज यानी निर्वाचन क्षेत्रों में बंटवारा, preparation of up to date all valid voters, तो लिस्ट सभी मतदाताओं का रजिस्ट्रेशन करता है, ये भी है। Notify dates and schedule of election, कब कब चुनाव होगा, फाइल कब होगा, इलेक्शन किस दिन होगा, काउंटिंग कब होगी, पूरा शेड्यूल देता है चुनाव आयोग। Preparing up to date list of all the valid voters, voters का रजिस्ट्रेशन बिल्कुल valid. Declare the election result, ये भी चुनाव आयोग करता है। Fix limit the election expenses in code of conduct, आदर्श आचार संहिता को तय करता है, कितना खर्च कर सकते हैं ये भी तय करता है। स्क्रूटनी ऑफ नॉमिनेशन पेपर्स, जो इलेक्शन अपना जो दायर करते हैं जो कैंडिडेट चुनाव के लिए नॉमिनेशन पेपर्स, उसके स्क्रूटनी भी करता है। Settle down disputes preferred by, referred by president of India, जो भी लाभ का पद या अन्य अयोग्यता का जो मामला राष्ट्रपति या राज्यपाल के पास आता है वो मामला इलेक्शन कमीशन के पास रेफर किया जाता है और यहाँ पर यह राय देता है। कुल मिलाकर ये सब फंक्शन हैं किसके, चुनाव आयोग को। और एक प्रश्न मैं आपके लिए दे रहा हूं जो कि पूछा हुआ है ये प्रश्न 2017 UPSC में। मुझे वीडियो देखकर आप इसका आंसर दे सकते हैं अगर आप समझते हैं तो, और उसका उत्तर भी नीचे दिया हुआ है, लेकिन पहले उत्तर पर ध्यान ना दीजिए। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। भारत का चुनाव आयोग 5 सदस्यीय निकाय है, 5 मेंबर बॉडी। दूसरा, केंद्रीय गृह मंत्रालय आम चुनाव और उपचुनाव दोनों के संचालन के लिए चुनाव कार्यक्रम तय करता है। और तीसरा, चुनाव आयोग मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के विभाजन विलय से संबंधित विवादों का समाधान करता है। इनमें से कौन सा सही है? केवल 1 और 2, केवल 2, केवल 2 और 3 और केवल 3। सही उत्तर होगा डी। क्यों? भारत का चुनाव आयोग 5 सदस्यीय है? नहीं, यह 3 सदस्यीय है, जिसमें एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त और 2 अन्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं, जैसा कि मैंने वीडियो में बताया है। दूसरा, गृह मंत्रालय आम चुनाव और उपचुनाव का कार्यक्रम तय नहीं करता, यह, यह काम है चुनाव आयोग का, इसलिए 2 भी गलत हो गया। और तीसरा, राजनीतिक दलों का विभाजन और विलय, ये जो स्प्लिट होता है कि एक दल से टूटकर दूसरा दल बन जाता है, इससे संबंधित जो भी विवाद डिस्प्यूट होते हैं उसका समाधान चुनाव आयोग करता है। 3 एकदम सही है, केवल 3 सही है। और इस प्रकार ये मौका था आप लोगों के लिए चुनाव आयोग के बारे में बताने का। मुझे लगता है अगर कहीं पर डाउट है तो चूंकि यहाँ पर सब चीज़ लिखा भी हुआ है, इसको एक बार फिर से देखा जा सकता है, पॉज करके पढ़ भी सकते हैं आप। ये वीडियो चुनाव आयोग के बारे में हर देश के नागरिक को, हर विद्यार्थी को, हर सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट को एक फोकस के रूप में बता रहा है, क्योंकि मौका है कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का नियुक्ति हुआ है राजीव कुमार को, सुशील चंद्रा की उन्होंने जगह ली है और इसलिए ये संस्था इंपॉर्टेंट हो गया है, भारत निर्वाचन आयोग या भारत चुनाव आयोग। बहुत बहुत धन्यवाद। कहने की आवश्यकता नहीं कि अगर अच्छा लगे ये नॉलेज तो दूसरे को भी बताइए, शेयर कीजिए। प्रश्न हो सकते हैं कमेंट बॉक्स में, स्वागत रहेगा प्रश्नों का, इसका जवाब जरूर मिलता है आपको इसी यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में। प्रश्न भी कर सकते हैं और इसमें अनेक जानकारियां हैं, इसको लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को अभी तक नहीं की है तो, और शेयर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you very much.